असलाम अलेकुम दियर क्लास सेवन स्टूडेंट्स आइम टीचर वकार यासिनबट फॉम यूपीएस तुर्कपोरा पहले बच्चों आज हम इंग्लिश की एक पॉइम पढ़ने जा रहे हैं पॉइम का नाम है विंडोस ये पॉइम विंडोस लिखी है वेस मैगी ने इसमें पॉइटर्स जो है नरेट करती हैं चाहिए हैं बहुत सारी खौइशाथ यानि विशूज एक स्कूल के टाल्ब आलम की तो देखते हैं बच्चों क्या-क्या विशिस, क्या-क्या खौईशात होती है इस स्कूल गोइंग चायल लेगी इस पॉएम में एक स्टूटन्ट के बारे में बताया गया है जिसकी एक स्टूटन्ग डिजायर होती है उन सभी जगों को देखने की जो इसने अपनी जिन्दगी में कभी नहीं देखी या कभी उनको विजिट नहीं किया ये एक बिल्डिंग के कॉरिडॉर से गुजरता है वाउ करता है और बहुत सारी तीजों को देखता है जैसे कि यह देखता है विंडो के जरीए से हाथियों को जो अफरिका में है एक जेट एरलाइनर को यह वाइट क्लाउड के उपर उड़ता हुआ देखता है यह वाटरफॉल यानि आपशार को देखता है आइस बर्क्स को देखता है और भी बहुत सारी चीज़ों को यह इस विंडो से देखता है यह देखता है एक प्लेग्राउंड जो डेजर्टेड है यानि इस प्लेग्राउंड में कोई भी मौजोद नहीं है और यह नवंबर का जो ग्री कलर का आस्मान जब होता है जब सर्मा का महीन आता है तो यह नवंबर का जो ग्रीस नवंबर स्काई है इसको भी यह देख पाता है इस विंडो के जरीए यह देखता है रोज आफ हाउसे कतार में यह बहुत सारी मकान देखता है और चिमनी देखता है एक बंद पड़ी फैक्टरी की चिमनी को यह देखता है और ये विलिंग है ये बच्चा ये चाहता है कि ये मैसेज पहुचाए इन सभी चीज़ों की जो इसने देखी बागी क्लास्रूम्स तक और आफिसे तक ताकि इसको फिर से एक चांस मिले इन सभी चीज़ों को देखने का बार बार हम शार्ट में ये कह सकते हैं कि ये जो स्टूडेंट है ये जो स्कूल गोईंग बच्चा है ये जो स्कूल का तालिप इल्म है ये चाहता है अब जरू करना हर उस चीज़ को जो इसकी इर्द किर्द है और इंजॉय करना चाहता है इन नजारों को इन साइट्स को जो इसकी आ इसका अंसर क्या है हाँ या नहीं येस इसका अंसर है ये स्पीकर जो है लॉंग कोरिडॉर के बीच में से वाउ करता है कुशन नंबर वन का भी पार्ट दे विव ओफ वाटर फॉल्स आइसबर्ग्स जेट एल लाइनर डज नॉट एक्साइट दो अर्थर वैरी मुच्छ ट्रू और फॉल्स इस ट्रू बिल्कुल सही है ये फॉल्स नहीं सही है पार्ट सी है फिर दा प्लेग्राउंड इस डेजर्ट इन दा मन्त ओफ डैश विद ग्री स्काई तो किस महीने में ये प्लेग्राउंड को बिल्कुल खाली पाता है ये बच्चा कौन सा महीना चल रहा होता है नवंबर का यहाँ पर आपको लिखना है नवंबर न-o-v-e-m-b-e-r नवंबर का महीना है ठीक है बच्चो और पार्ट डी है write five sentences on the things that you see everyday while going to school अब ये आपके लिए homework बच्चो पांच जमले लिखने है пять sentences लिखने है उन सभी चीज़ों के बारे में आपको लिखना है जो आपको दिखाए देती है school जाते हुए उनको आप देखते हैं school जाते हुए उनके बारे में 5 जमने लिखना है यह आपके लिए homework तो बच्चो ये थी poem the windows उमीद है आपको यह poem समझ में आई होगी इसकी summary समझ में आई होगी और जो मैंने आपको homework दिया है part D यह आप घर पे कर लेना write five sentences on the things that you see everyday while going to school जब आप school जाते हैं तो जिन चीज़ों को आप देख पाते हैं school जाते हुए रस्ते में उनके बारे में 5 जमने लिखना है यह आप कर लेना घर में आज के लिए इतना ही अल्णा हम